दोस्तों, जो भी स्टूडेंट प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा जो बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा होना था उसका इंतज़ार कर रहे थे, उनका इंतज़ार फाइनली ख़त्म हो गया है। ये फाइनल नोटिस आ चुका है बिहार एसएससी की तरफ से आज ही की डेट में, यानी कि आठ ग्यारह दो हज़ार अट्ठारह को ये नोटिस आ चुका है और ये फाइनल नोटिस है। अब इसके एग्ज़ाम तिथि में कोई भी बदलाव नहीं होने वाला है। तो स्टूडेंट जोर शोर से लग जाएं क्योंकि उनका एग्ज़ाम बहुत जल्द ठीक एक महीने बाद शुरू हो जाएगा, यानी कि आठ बारह दो हज़ार अठारह से प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2014 शुरू होगा। तो पूरा डिटेल मैं आपको पढ़कर दिखा देना चाहता हूँ, समझा भी देना चाहता हूँ कि क्या नोटिस में आया है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख लीजिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना द्वारा प्रकाशित विज्ञापन संख्या zero six zero six zero one one four प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2014 में आवेदन करने वाले सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त परीक्षा का आयोजन दिनांक आठ बारह दो हज़ार अठारह, नौ बारह दो हज़ार अठारह एवं दस बारह दो हज़ार अठारह को दो पालियों में निर्धारित है। अभ्यर्थियों का प्रवेश पत्र शीघ्र ही आयोग के वेबसाइट वेबसाइट का नाम यहाँ पे दे दिया गया है, पर अपलोड कर दिया जाएगा। अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट पर अवलोकन समय समय पर करते रहें। और यहाँ पे जैसा कि पुस्तक ले जाने का भी अलाउ किया गया है इस एग्ज़ाम में, तो आपको किस तरह का बुक ले जाना है वहाँ भी इसका प्रारूप दे दिया गया है और कहा गया है कि उपरोक्त प्रारंभिक परीक्षा पुस्तक सहित ली जाएगी। प्रत्येक खंड के लिए एक ही पुस्तक ले जाने की छूट होगी। परीक्षार्थी अपने साथ अधिकतम तीन पुस्तक ले जाना है, अधिकतम आपके पास तीन पुस्तक होना होगा। किस तरह का पुस्तक? एक सामान्य ज्ञान के लिए, एक गणित के लिए, एक सामान्य विज्ञान के लिए परीक्षा भवन में ले जा सकते हैं। तो आप समझ गए कि इस तीन तरह का ही आप ले जा सकते हैं। पुस्तकों में N C E R T, B S E B, I C S C एवं अन्य बोर्ड के टेक्स्ट बुक ही मान्य होंगे स्टूडेंट। ये नहीं कि आप लूसेंट का सामान्य ज्ञान ले गए, लूसेंट का सामान्य विज्ञान ले गए, गणित ले गए किसी और पब्लिकेशन का, तो वो सब मान्य नहीं होगा। ध्यान रखें, वो सब बुक आपको परीक्षा हॉल में बाहर रखवा दिया जाएगा, उसको लेकर आपको अंदर जाने का नहीं होगा। जो भी N C R T, B S E B, I C S C में जो सिलेबस में जो बुक प्रेफरेंस है वो टेक्स्ट बुक होना चाहिए। जैसे कि एन सी आर टी का मान लीजिए कि सामान्य विज्ञान है, जो साइंस का जो एन सी आर टी साइंस है वो ले जा सकते हैं आप। उसी तरह गणित है एन सी आर टी, तो वो बुक आप ले जा सकते हैं, टेक्स्ट बुक ले जा सकते हैं, ठीक है।
तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा। किसी विषय से संबंधित गाइड, किसी पुस्तक की फोटोकॉपी अथवा हस्तलिखित नोट परीक्षा भवन में ले जाने की अनुमति नहीं होगी। परीक्षा भवन में प्रवेश करने के पूर्व परीक्षार्थी अपना नाम एवं अनुक्रमांक अनुमान्य पुस्तक पर अवश्य स्पष्ट रूप से अंकित करेंगे। परीक्षा भवन में पुस्तकों का आदान प्रदान आदान प्रदान पूर्णतया वर्जित है। ये नहीं कि आप एग्ज़ाम हॉल में आप किसी से सोचेंगे कि पुस्तक हम मांग के आ, काम चला लेंगे तो ऐसा नहीं है। तो ये आठ ग्यारह दो हज़ार अट्ठारह का नोटिफिकेशन है। आपका admit card November last week में आ जाएगा और आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो आठ दिसंबर, नौ दिसंबर एवं एवं दस दिसंबर को दो पालियों में, यानी कि तीन दिन होगा टोटल, दो पालियों में प्रत्येक दिन एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो ये फाइनल नोटिस आ चुका है। अब इसके बाद कोई भी बदलाव नहीं होगा exam date में। तो स्टूडेंट तैयारी करना शुरू कर दे बहुत ज़ोर शोर से, और ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। अब इसमें कोई कंफ्यूजन आपका नहीं रह चुका है इस एग्ज़ाम से रिलेटेड। जिनको भी कंफ्यूजन होगा वो सारा कंफ्यूजन अब दूर हो गया होगा। एग्ज़ाम से इंटर स्तरीय जो एग्ज़ाम होने वाला है 2014 का जो परीक्षा था उसका अब कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, क्योंकि द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का जल्द ही नोटिफिकेशन आने वाला है। इसलिए आयोग चाहता है कि उससे पहले हम प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा का एग्ज़ाम हम ले लें, ताकि द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का नोटिफिकेशन निकालते समय और उसका एग्ज़ाम जल्दी से जल्दी करवा दिया जाएगा। तो स्टूडेंट को ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो कृपया करके आप confusion nine dot two dot eleven को सब्सक्राइब करना न भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।